忘れたのか、何をしにここに来たのか。
ただ、いろんなお化けがこの世にはいます。
How to stable crosshair. इतने दिनों से इस सवाल का जवाब मैं भी ढूंढ रहा था, बट अभी मुझे पता है किस तरीके से क्रॉसहेयर को स्टेबल किया जाता है और ये चीज मैं आज आपके साथ भी शेयर करूंगा। क्रॉसहेयर स्टेबिलिटी के ऊपर ये वीडियो पूरी तरीके से डेडिकेटेड होने वाला है। ऑफकोर्स काफी ज्यादा हेल्पफुल होने वाला है आप लोगों के लिए, इसलिए इस वीडियो का लाइक टारगेट है 3.1 के लाइक। प्लीज सारे भाई मिलके एक एक लाइक करके प्लीज कंप्लीट करा देना। तो चलो शुरू करते हैं। अब भाई ये अपने फोन का मिडिल है। अब पीछे का फिंगर अगर आप नीचे की तरफ रख के फोन को होल्ड करते हो, तब जैसे आप फायर बटन पे प्रेशर दोगे तब फोन नीचे आने की वजह से आपका जो क्रॉसहेयर है वो भी भाई ऑटोमेटिक नीचे की तरफ आएगा। आप काफी सारे प्लेयर फायर बटन को भाई नीचे की तरफ रखते हैं, लेकिन 99% बंदे, मुझे पता है कि 99% बंदे भाई फायर बटन को ऊपर की तरफ रखते हैं। इसलिए फोन का ग्रिप कुछ इस तरीके से लेना है ताकि फायर बटन के नीचे फिंगर का सपोर्ट रहे। बट यहाँ पे मेन चीज होता है सेंसिटिविटी। लेफ्ट में हाई सेंसी है, राइट में लो सेंसी है। अगर स्पोर्टिंग की बात करें तब आप देख सकते हो कि हाई सेंसी में एनिमी को स्पोर्ट करना भाई काफी ज्यादा टफ काम हो जा रहा है। अगर स्पोर्टिंग के साइड से देखें तो नॉन जायरो में भाई स्पोर्टिंग काफी ज्यादा अच्छा है। खैर हिप फायर में फोकस आपका हमेशा क्रॉसहेयर में ही होना चाहिए। एनिमी स्पोर्ट करने के बाद हमेशा क्रॉसहेयर पे फोकस करो। अब लो और हाई सेंसी में मैं आपको यहाँ पे हिप फायर मार के दिखाऊंगा और जो रिजल्ट यहाँ पे निकल के आता है, जहाँ पे लो सेंसी में कहीं ज्यादा बुलेट कनेक्ट हुआ है टारगेट में। अब यहाँ पे आपको सेंसी सेट कर लेना है 280 से 300 के बीच में। चाहे भाई आप कोई सा भी डिवाइस यूज करो, आपको इसी वाले सेंसिटिविटी में शिफ्ट कर लेना चाहिए, क्योंकि भाई लो सेंसी में हिप फायर काफी ज्यादा तगड़ा है। अब भाई अभी के टाइम पे फोन के ऊपर कवर कौन यूज नहीं करता, बट ये कवर काफी ज्यादा मोटा होता है, जिसकी वजह से फोन में हीटिंग इशू दिखाई देता है। साथ ही साथ ग्रिपिंग में भी अनकंफर्टेबल फील होता है। चाह कि भी भाई आप फोन को टाइट ग्रिप पे पकड़ नहीं सकते और क्लोज रेंज फाइट में या फिर भाई हिप फायर के फाइट में भाई टाइट ग्रिप होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, क्योंकि फोन को आप जितना टाइट पकड़ोगे क्रॉसहेयर को भाई आप उतना ही अंडर कंट्रोल में रख सकते हो। और भाई कहीं ना कहीं इन सारी चीजों को फॉलो करने पे ही भाई आपका जो क्रॉसहेयर है वो भाई काफी ज्यादा स्टेबल हो जाएगा। और सीटिंग पोजीशन पे भाई आप थोड़ा सा ध्यान दे सकते हो। बाकी यही तक था आज के छोटे से वीडियो में। कैसे लगी भाई आप लोगों को वीडियो, प्लीज मुझे कमेंट करके बता देना। और भाई इसी तरीके से और वीडियोस देखने के लिए हमारे इस वाले चैनल को भाई सब्सक्राइब जरूर से कर देना, साथ साथ जो है बेल नोटिफिकेशन है उसको भाई ऑल पे कर देना, ठीक है। तो मैं मिलता हूँ एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।